Hello hello and welcome everyone, welcome back to the channel. यार I know it's been a long time, थोड़े दिन वीडियो नहीं आई थी class 6 की, बट नो प्रॉब्लम, अगले 30 दिन लगातार class 6 की सारी वीडियोस आने वाली हैं, तो stay tuned on this channel. ठीक है, आज का हमारा टॉपिक है NCERT solution class 6 social science civics. जी हाँ, हमारी civics की जो सीरीज चल रही है इसको हम आज हम आगे बढ़ाएंगे और आज हम एट्थ chapter कवर करेंगे RURAL LIVELIHOODS। और ये जो सीरीज है ना यार, मेरे को बड़ी पसंद है। मैं अपने टाइम पे ऐसी कोई वीडियो मिल जाती, मजा आ जाता कि बस यार क्वेश्चन आंसर देखो और पूरा chapter तैयार हो जाए, पूरा chapter ना पढ़ना पड़े। तो ये वही गोल्डन सीरीज है यार, इसको बिल्कुल मिस मत करो। पहले भी कोई वीडियो छोड़ी है तो जाके देख सकते हो। ठीक है, तो अपन क्या करेंगे, NCERT क्वेश्चंस को और कुछ थोड़े बहुत एक्स्ट्रा क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे और उससे हम पूरा chapter तैयार कर लेंगे। Chapter में है क्या, बहुत ही बेसिक, फटाफट आपको बता देता हूँ यार। देखो chapter घूमता है ये कि लोग गांव में रहते कैसे हैं, गांव की लाइफ कैसी है, उसी के बारे में। तो यहाँ पे एक गांव है जिसका नाम है कलपट्टू, उसी की ज़िंदगी के बारे में हम बात करेंगे पूरे सारे क्वेश्चंस में और पूरे chapter में भी। तो बहुत ही ईजिली आप समझ जाओगे कि आखिर chapter में हो क्या रहा है। क्वेश्चन नंबर 1 से समझते हैं। You have probably notice that people in Kalapattu are engaged in a variety of non farm works, list 5 of these. अब देखो तो अब देखो क्वेश्चन ये पूछ रहा है कि भाई कलपट्टू जो गांव था वहां पे लोग फार्मिंग में तो लगे हुए थे, बट फार्मिंग के अलावा वो कौन से फील्ड थे जहां पे लोग लगे हुए थे, उनमें से कोई 5 बताओ। ठीक है, तो हमें बताना है भाई कि सिंपल सा क्वेश्चन ये है कि गांव में लोग किस तरीके के काम करते हैं। तो पहला क्या हो जाएगा, making baskets, utensils, pots, bricks, bullock carts etcetera etcetera. ये सारी चीज़ें बनाना, बास्केट बनाना, बर्तन, पॉट बनाना, ईंटें बनाना, बुलक कार्ट बनाना। उसके अलावा टीचिंग, कुछ लोग गांव में छोटे बच्चों को पढ़ाते भी हैं, भाई हम भी आपको पढ़ा ही रहे हैं, है ना, तो टीचिंग भी एक काम है भाई, इंपॉर्टेंट काम है। वॉशिंग क्लोथ्स, कपड़े धोना, धोबी वाला, वीविंग यानी कि जो कपड़े वीव करते हैं ना, कपड़े सिलते हैं, रिपेयरिंग साइकिल, इस तरीके के छोटे मोटे काम लोग गांव में, कलपट्टू गांव में या किसी भी रैंडम एक्स वाई जेड गांव में करते हैं। ठीक है, कभी भी देखो civics के जो चैप्टर्स हैं ना, मैं आपको ये चीज़ शायद पहले भी बता चुका हूँ, NCERT को इस तरीके से लिखा गया है कि उसमें बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं। इसका मतलब ये नहीं होता कि कलपट्टू है तो आप बस कलपट्टू रट लोगे। कलपट्टू एक एग्जाम्पल है गाँव का, सारे ही गाँव का केस लिया जा रहा है। ठीक है, तो इसमें हम एक गांव के बारे में पढ़ रहे हैं। तो अब नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, different types of people you read about in Kalapattu who depend on farming. पहले तो बताओ किस तरीके के लोग थे जो डिपेंड करते थे फार्मिंग पे, और उनमें से सबसे पुअरेस्ट कौन से थे। तो मेन मेन हमने किस किस की स्टोरी पढ़ी थी, तुलसी की स्टोरी, शेखर की स्टोरी और रामलिंगम की स्टोरी। तुलसी कौन थी, अब देखो ये सारी अभी क्वेश्चन आएगा तो समझोगे, ये तीन लोगों की स्टोरी पढ़ी थी। बट इसके अलावा मैं आपको जनरली आंसर बता देता हूँ कि देखो गांव में कितने तरीके के लोग थे, फार्मर्स थे और ये सारे लोग जो टीचर्स थे, जो बास्केट मेकर्स, यूटेंसिल मेकर्स, ये सारे तरीके के लोग थे। ठीक है, अब इनमें से बात करते हैं सबसे गरीब कौन थी, तो तुलसी इनमें से सबसे गरीब थी।
Why? It is because she had no land of her own. क्योंकि उनके इसमें तुलसी के पास अपनी कोई ज़मीन नहीं थी और वो क्या करती थी, वो रामलिंगम के फील्ड पे काम करती थी चालीस रुपये पर डे, यानी कि वो क्या थी, लेबर थी। तो इसका मतलब पूरे गांव में सबसे पुअर लोग कौन हो गए? तुलसी एक एग्जाम्पल था। अभी आपको पढ़ना सिखा रहा हूं मैं, कैसे आपको समझना है। तुलसी एग्जाम्पल है, बट आपको सीखना क्या है? सीखना यह है कि किसी भी गांव में वो लोग जो दूसरों के लैंड पे काम करते हैं एज ए लेबर, वो सबसे ज़्यादा गरीब होते हैं। Although she is not satisfied with her wages, yet she continues her work in Ramalingam's field because of the fact she can depend on him. क्यों? अब उसका मन नहीं करता था वहाँ काम करने का, बट उसके पास कोई और चारा ही नहीं था, तो वो बेचारी क्या करती? ठीक है, आ रहा है समझ में? Now third question, imagine you are a member of fishing family. अब सपोज करो तुम एक फिशिंग फैमिली, यानी कि एक ऐसा परिवार जो कि मछुआरों वाला परिवार है। अब वहाँ बात चल रही है कि लोन लिया जाए या ना लिया जाए, तो ठीक है, तो फिर आप इस पे क्या कहोगे? तो I would say that it is better to take a loan from a bank for this purpose than to go to a money lender. अब देखो, पैसे जब भी आपको गांव में पैसों की ज़रूरत पड़ती है, आपके पास दो रास्ते होते हैं। पहला, आप किसी मनी लेंडर के पास चले जाओ, यानी कि साहूकार टाइप लोग गांव में होते हैं जो आपको किसी भी चीज़ के बदले पैसे दे देते हैं। मतलब आप कोई चीज़ गिरवी रखो और आपको पैसे मिल जाते हैं, और उसके बाद आप टाइम पे रीपे कर दो, नहीं तो वो बहुत सारा इंटरेस्ट चार्ज करते हैं, बहुत सारा आपका पूरा घर का सामान ले जाते हैं, वो पूरा एकदम इलीगल मेथड होता है, समझ रहे हो। बट उसके अलावा एक मेथड होता है बैंक से पैसे लेना, जिसमें इंटरेस्ट कम होता है, आपको टाइम देती है गवर्नमेंट, कभी-कभी लोन माफ भी हो जाते हैं, ठीक है। तो इसीलिए money lender usually charge high rate of interest which pushes the borrowers in great hardship. तो इसीलिए हम बैंक से ले, लोन लेना प्रेफर करेंगे, क्योंकि मनी लेंडर बहुत ज़्यादा बदतमीज़ी से क्या करते हैं, लोन वापस मांगते हैं पैसे अपने, जिससे लोग लोन लेने वाले लोगों को बहुत ही दिक्कतें फेस करनी पड़ती हैं। फोर्थ क्वेश्चन है, poor rural labourers like Tulsi often do not have access to good medical facilities, good school, other resources. अब बहुत जो गरीब लोग होते हैं गांव में, अक्सर उनके पास ऐसी फैसिलिटीज़ नहीं होती जैसे कि medical facilities, schools, other resources. You have read about inequality in the first unit. आपने civics के पहले ही यूनिट में ये चैप्टर पढ़ा था, इनइक्वालिटी, डिस्क्रिमिनेशन, भेदभाव, अमीर गरीब, छोटा बड़ा, पढ़ा था नहीं पढ़ा था? तो वही बात यहाँ पे आ रही है। The difference between her and Ramalingam. Ramalingam कौन था? जिसके फील्ड पे काम करती थी बेचारी तुलसी। उनके बीच में एक बड़ी इनइक्वालिटी थी, एक अमीर थी, एक गरीब थे, एक स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग का डिफरेंस था, था कि नहीं था? तो क्या आप मानते हो ये फेयर है? देखो क्लियर कट आंसर आपको पता होना चाहिए, नो। डिस्क्रिमिनेशन, भेदभाव, इन, मतलब इनइक्वालिटी कभी भी जस्टिफाई नहीं करी जाती है ना। बट द पॉइंट इज आप कितने अच्छे से लिख पा रहे हो, क्योंकि हम यहाँ जो हमारा एजुकेशन सिस्टम है वो हमें बहुत फोकस करता है कि हम कितने अच्छे से लिख पा रहे हैं, तो वो भी आपको आना ही चाहिए।
तो लिखोगे कैसे? No, this is not a fair situation. ये किसी भी तरीके से एक फेयर सिचुएशन नहीं है। There should be a ceiling of land. It will help everyone to have some land where one can one can earn one's livelihood. यानी कि सबके पास एक फिक्स अमाउंट ऑफ लैंड होना ही चाहिए, इतने गरीब लोगों के लिए पास स्पेशली, ताकि उन्हें लोगों पे डिपेंड ना होना पड़े अपने बेसिक खर्चों के लिए। Primary education should be made compulsory. जो प्राइमरी एजुकेशन है वो कम, अब देखो ये बुक बहुत पुरानी है, ये क्वेश्चंस बहुत पुराने हैं, अब ये चीज़ हो चुकी है तो डिफरेंसेस आ रहे हैं, ठीक है, ये चीज़ आपको अब लिखने की कोई ज़रूरत नहीं है, बट प्राइमरी एजुकेशन हो चुकी है। Effort should be made to promote education among the poor. Education किस टाइप की? फाइनेंशियल एजुकेशन, उनको पता होना चाहिए वो कहाँ से गवर्नमेंट की स्कीम्स को अवेल कर सकते हैं। गवर्नमेंट बहुत काम कर रही है, नाउ पॉइंट इज कि लोग एजुकेटेड हों उनको अवेल करने के लिए, है ना। तो बस यही सारे तरीके थे जिससे उनके बीच में डिफरेंसेस हटाए जा सकते हैं। लास्ट क्वेश्चन है ये NCERT का, what do you think the government can do help farmers like Sikar when they get in डेप्ट। अब देखो गांव में जब किसान लोग बहुत ज़्यादा डेप्ट में आ जाते, तो शेखर की स्टोरी क्या थी यार, वो बेचारे उसने लोन लिया बट वो लोन टाइम पे वापस नहीं दे पाया, तो क्या दिक्कत हुई उसके साथ कि वो बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा डेप्ट में आ गया। डेप्ट यानी कि उधार, बहुत उधार। तो हुआ क्या, गवर्नमेंट कैन प्रोवाइड असिस्टेंस। अब देखो गवर्नमेंट कैसे रोक सकती है, बहुत सारी चीज़ें मैं हमेशा आपको समझाता हूँ ना, civics हिस्ट्री ज्योग्राफी पढ़ने से पहले दिमाग चलाओ, हर क्वेश्चन को रीड नहीं करना है, ठीक है। तुम कल मानो तुम्हारा कल पेपर है, तुम पढ़ के नंबर ले आओगे, बट काम कहाँ आएगी। civics जैसा सब्जेक्ट तो एटलीस्ट आपको इंटरेस्ट के साथ पढ़ना ही चाहिए। तो गवर्नमेंट क्या कर सकती है भाई, किसी का लोन या किसी को उधार से बचाने के लिए पहली चीज़ इंटरेस्ट कम कर सकती है, है ना। लोगों को, गरीब लोगों, गरीब किसानों को जब वो लोन देते हैं तो इंटरेस्ट बहुत कम या फिर इवन इंटरेस्ट फ्री, ये लिखा है, चलो पढ़ते हैं। Government can provide assistance to farmers like Shekhar, interest free loan और loan at the lowest rate can help him. अगर ये जो इंटरेस्ट था बहुत कम होता तो शायद इतना डेप्ट कभी भी शेखर के ऊपर नहीं होता। Seeds, fertilizer, pesticide can also be provided to him on subsidised rate. Government उसके अलावा एक बड़ा इंपॉर्टेंट काम कर सकती है कि सब्सिडाइज, अब ये क्या होता है भैया सब्सिडाइज्ड रेट, देख समझाता हूँ। गवर्नमेंट के पास हर चीज़ का टैक्स आता है, जो भी हम चीज़ खरीदते हैं इस, अपने इस कंट्री के अंदर, वो हर चीज़ पे बहुत प्रकार के टैक्स होते हैं। अगर कोई चीज़ पाँच रुपए की है तो टैक्स कटते कटते लगते लगाते हमारे ऊपर वो पंद्रह रुपए की पड़ती है। तो गवर्नमेंट जब ये टैक्स हटा देती है तो उस चीज़ को कहा जाता है सब्सिडाइज्ड रेट। समझ रहे हो डिफरेंस, समझ में आया? तो कभी-कभी सीड्स, फर्टिलाइजर ये बेसिक नीड है यार एक फार्मर की, तो गवर्नमेंट को फार्मर्स को ये सारी चीज़ें सब्सिडाइज्ड रेट में पहुंचानी चाहिए, ठीक है। तो इन सारे तरीकों से एक किसान क्या मुक्त हो सकता है, लोन से मुक्त हो सकता है या फिर ऐसे प्रॉब्लम से फेस बच जाएगा, ठीक है। उसके बाद ये बकवास क्वेश्चन है, ये पढ़ने की आपको कोई ज़रूरत नहीं, खुद आप कर सकते हो।
और अब हम कुछ थोड़े बहुत ढंग के अच्छे क्वेश्चन, क्योंकि आप मेरे को, आपको मैं कई बार बता चुका हूँ NCERT के क्वेश्चन तो मुझे थोड़े ऐसे लगते हैं ढीले से, अच्छे क्वेश्चन कुछ पढ़ते हैं इंपॉर्टेंट वाले। फिल इन द ब्लैंक्स वगैरह छोड़ो, नीचे ले जाते। बीच में स्क्रॉल करते करते मुझे एक बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मिला, ये है वाई डू पीपल माइग्रेट। तो लोग माइग्रेट क्यों कर जाते हैं गांव से शहर, शहर से फॉरेन, अब्रॉड, क्यों? तो एक लाइन का सिंगल आंसर है इसका, people migrate from rural to urban areas to find job. अच्छी जॉब के लिए माइग्रेट करते हैं। ठीक है, क्लियर हुआ? चलो नेक्स्ट, अब आते हैं हम थोड़े अच्छे क्वेश्चंस पे। Describe the different types of work that Shekhar do for living. अच्छा क्वेश्चन है, क्वेश्चन आ सकता है। ठीक है, तो शेखर कौन था? एक स्मॉल फार्म फार्मर था, बहुत छोटा सा फार्मर जिसके पास दो एकड़ की ज़मीन थी, केवल दो एकड़ की। He grows paddy in his field with the help of his family members. वो कोई मतलब कि दूसरे किसानों की मदद नहीं लेता था, वो अपनी फैमिली के साथ मिलकर पूरा अपना खेत चलाता था और पैडी उगाता था। He also work in Ramalingam rice mill. अब रामलिंगम जो रईस आदमी थे गांव के, उसकी राइस मिल भी थी, उसमें वो काम करता था। मिल्क नहीं होगा यहाँ पे, मिल होगा। He helps him collect paddy from other farmers in the neighbouring village. उसके अलावा वो और फार्मर्स की भी हेल्प करता था, मतलब अलग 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 चीज़ों से वो पैसे कमाता था। He also has a hybrid cow whose milk he sells in the local milk cooperative. उसके पास एक हाइब्रिड काउ भी थी जिसका मिल्क वो जिसका जो दूध था वो बेचता था। अब देखो एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तीन ऐसी सिचुएशन बताओ किसी भी फार्मर के लिए जहां पे जो क्रॉप है वो पूरी तरह बर्बाद हो सकती है। पहला, if the seeds are not of good quality, कि जो सीड्स हैं वो अच्छी क्वालिटी की सीड्स नहीं है। दूसरा, पेस्ट यानी कि कीड़े उन्होंने अटैक कर दिया पूरी सीड पे, या फिर बारिश सही से नहीं हुई या बारिश ओवर हो जाए, समझ रहे हो? तो ये तीन थे। अब हम देखते हैं write a short note on the lives of fishing families. Important question है, पता होना चाहिए आपको कि हमारे देश में जो मछुआरे फैमिलीज हैं उनकी लाइफ कैसी है। तो जो फिशिंग फैमिलीज हैं usually live close to sea. ये तो सिंपल ऑब्वियस बात है कि वो कहाँ रहती हैं, सी के बहुत पास रहती हैं। Their life revolve around sea and fish. One can find rows of cat cat क्या लिखा है ये, catamarans and nets lying around their houses. ये सारी वो चीज़ें होती हैं जिससे हम फिश पकड़ते हैं। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें उनके घर के बाहर मिलती हैं क्योंकि उन्हें फिश पकड़नी होती है। Nets, catamarans. Their day usually starts from सात बजे इन द मॉर्निंग. वो सुबह सात बजे से उनका दिन शुरू हो जाता है। This is the time when there is a lot of activity on the beach. ये वो टाइम होता है जब बीच पे बहुत सारी एक्टिविटी होती है। After catching fish the fisherman return with their catamarans. Catamarans क्या होता है, जिससे वो फिश भर के लाते हैं, इसमें पकड़ के। तो जब सात बजे के बाद खूब सारी फिश पकड़ी जाती है और वो वापस लेके आते हैं, तो जो उनके घर में औरतें होती हैं वो सारी फिश को इकट्ठा करती हैं और क्या करती हैं, उन्हें बेचने जाती हैं। They do not go to the sea for at least four month during monsoon because this is when the fish breed. और सबसे बड़ी बात आपको पता होनी चाहिए, मछुआरे जो लोग होते हैं वो साल में चार महीने काम नहीं करते। क्यों? क्योंकि उन चार महीने में फिशेस ब्रीड करती हैं, यानी कि फिशेस के बच्चे पैदा होते हैं। उस टाइम पे वो लोग कभी फिश पकड़ने नहीं जाते। ठीक है, तो बस आई होप इतना चैप्टर काफ़ी अच्छे से समझ चुके होंगे। कोई दिक्कत परेशानी प्रॉब्लम हो तो कमेंट सेक्शन में डाल दो, तुम्हारी प्रॉब्लम सॉल्व की जाएगी। ठीक है, वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, take care and मौज मस्ती करते रहिए।